तो इस वीडियो में हम एक टॉपिक परहेंगे जानेंगी कि स्कूल क्या होता है तो पहले हम वार्म एक्सराइज करते है स्कूल क्या होता है जहां हम नई नई चीजों को सीखते है स्कूल is also called the Temple of Knowledge स्कूल को Temple of Knowledge मतलब ग्यान का मंदिर भी कहा जाता है तो इस स्कूल हमें पता चला है स्कूल क्या है स्कूल एक वो जगा है जहां हम नई चीजों सीख रहे हैं और उसको ग्यान का मंदिर भी कहा जाता है next is list three things you like about your school तो तीन चीज़ें लिखनी हैं जो कि आपको अपने स्कूल के बारे में पसंद है तो यहाँ आपको वो तीनों चीज़ें लिखनी हैं कि आपको इपने स्कूल में क्या चीज़ पसंद है क्या अच्छा लगता है वो आपको यहाँ mention करना है now school school क्या है देखिंगे हम hello I am Ria तो यह आप पिच्चर में देख रहे हैं लगकी इसका नेम है Ria तो वो कह रही है hello I am Ria let me tell you about my school चलो मैं आपको अपने स्कूल के बारे में बताती हूँ the name of my school is Green Valley School मेरे स्कूल का नाम क्या है Green Valley School I wear this dress to school everyday तो यह इसने जो dress पहनी हुई है यह इसको daily बता रही है कि I am इस dress को daily school पहन कर जाती हूँ तो इस dress को क्या कहां जाता है इट इस कॉल uniform इसको क्या बोला जाता है uniform बोला जाता है तो आप सभी dress पहन कर school जाते हैं then we go to school to study हम school किस के लिए जाते हैं पढ़ाई करने के लिए जाते हैं we make new friends वहाँ हम नए नए दोस्त बनाते हैं school है classroom, playground, library, medical room, canteen and a stationary room तो school में क्या क्या चीज़ा होती है classroom होता है जहां बैठकर हम पढ़ाई करते है playground होता है, library होती है जहां बहुत सारी books मिलती है medical room जहां दवाईय मिलती है, canteen होती है जहां हम अलग रख तरीए की चीज़े खरीदते हैं खाने के लिए, stationary room होता है जहां पर pencil, eraser यह सारी चीज़े हमें मिलती है तो यह सब क्या है, यह सब हमारे school है, school के अंदर हमें यह सारी चीज़े मिलती है now let's do some exercise, fill in the blanks and say more about your school यह जो blanks दे रखे हैं, खाली जगह दे रखे हैं, यहां पर आपको लिखना है तो first हमें क्या दे रखा है, first is, first question क्या है हमारा my name is, तो जो आपका name है, जो भी आपका name है, आप उसे इस जगह पर लिखेंगे तो जो भी आप सभी अपना-पना name यहां लिखेंगे second, the name of my school is, जो आपके school का name है, जिसे रासा इंटरनेशनल है तो हम यहां पर रासा इंटरनेशनल स्कूल हम यहां mention करेंगे ठीक है, तो आपको पूरा यहां पर लिखना है I study in class, फिर उसके बाद आपको बताना है, आप किस class में पढ़ते हैं तो आप first class में पढ़ते हैं, तो यहां पर लिखा जाएगा first class, ओके next is, my class teacher is, तो जो आपकी class teacher है, जो भी आपके class में आती है आपकी attendance लेती है मैम, तो यहां आपको उनका name लिखना है I reach school at dash am, तो हम आप सभी school कितने बज़े पहुंचते हैं तो जैसे 7 o'clock, तो यहां 7 o'clock हम यहां mention करेंगे कि हम 7 बज़े school पहुंचते हैं, ओके next is, I carry books, notebooks, lunch box and a pencil box in my school bag तो जो आपका school bag होता है, उसके अंदर आप क्या-क्या चीज़ें लेकर जाते हैं books लेकर जाते हैं, अपनी notebooks लेकर जाते हैं किताबें, कॉपियां, अपना lunch box जो आप टे फिन जिसमें खाना खाते हैं pencil box लेकर जाते हैं, जिसमें आपकी pencil eraser होती हैं तो यह सारी चीज़े, school bag में हमां हम carry करके लेकर जाते हैं okay, I hope you all understood, the rest part we will continue in our next video thank you